हर हर महादेव शिव शंकर शंभू की जय। All intermediate and CA final students, कैसे हैं आप सब? होप आप सभी अच्छे होंगे और मैं बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूं। आप सभी लोग एग्जाम्स दे रहे हैं, सभी लोग एग्जाम दे रहे हैं, लेकिन जो आज मैं बताने जा रहा हूं उसके ऊपर कोई भी गौर नहीं कर रहा है, राइट। बस एग्जाम्स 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 की तरफ ज्यादा फोकस हो रहा है। इन चीजों पे भी अगर आप फोकस कर लेंगे तो बेटा आपका कुछ हो जाएगा। ध्यान से सुनिएगा मैं क्या बताने जा रहा हूं आपको। ICAI ने जो नवंबर 23 सीए रिजल्ट्स अपने रिलीज किए थे उसमें बहुत बड़ी ब्लंडरिंग हुई है, राइट। बहुत बड़ा ब्लंडर हुआ है और बहुत सारे स्टूडेंट्स जो मेरे को कॉल कर रहे थे उस टाइम पे, राइट, और मेरे को मैसेज भी दिए थे, और इवन कुछ स्टूडेंट्स के तो इतना बड़ा ब्लंडर हुआ है उनके साथ कि इकोनॉमिक लॉ वाला जो पेपर था, पेपर नंबर 6D, राइट, उसके पेपर में 59 नंबर्स दिए, राइट। मेरे पास उनकी कॉपी भी है, मैं स्पेसिफिकली उसका नाम नहीं लूंगा स्टूडेंट्स का, लेकिन मेरे को उन्होंने कॉपी भी भेजी, लेकिन वो कॉपी भी उन्होंने मंगवाई नहीं थी। वो कॉपी भी मैंने उनको बोला था कि आप आरटीआई के थ्रू अपने पास क्या करें, कॉपी मंगवाइए और उसके अंदर देखिए आपका क्या सिस्टम है, क्योंकि मार्कशीट में उनको इकोनॉमिक लॉ में 59 नंबर मिले और एसएफएम के अंदर भी उनके नंबर काटे गए। मैं पूरा फैक्ट आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं, प्लस मैं आपको बार-बार ये चीज कह रहा हूं कि आपको इस चीज पे भी ध्यान देना चाहिए। तो सबसे पहले तो वीडियो को लाइक कर दो, जितना ज्यादा लाइक करोगे बहुत सारे स्टूडेंट इसके बारे में अवेयर होंगे, और सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अभी तक इस चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है। All my dear intermediate and the final students, ICAI ने बहुत सारे स्टूडेंट्स को 59 नंबर पे अटका दिया, किसी स्टूडेंट्स को एग्जम्पशन दे दिया, राइट, लेकिन एग्रीगेट में अटका दिया। तो ऐसा क्यों हुआ, ऐसा क्यों हुआ, ये ICAI से पूछना होगा। लेकिन अभी हमारे पास इतना टाइम नहीं होता, क्योंकि जब हमारा रिजल्ट आता है, जब हमारा रिजल्ट आता है तो रिजल्ट्स के बाद हम अपने जब नंबर देखते हैं और अपने पास कॉपी मंगवाते हैं तो हम किससे मैच करें अपने आंसर को, क्योंकि ICAI तो अपने पास नंबर जो देता है सजेस्टेड आंसर से मैच करके अपना नंबर देता है, राइट। सजेस्टेड आंसर से आपका आंसर मैच होना चाहिए तो ही आपको नंबर अलॉट किए जाएंगे। अब सजेस्टेड आंसर क्या होते हैं, सजेस्टेड आंसर जो है अपने पास रिजल्ट्स के बहुत टाइम बाद रिलीज करती है ICAI, मतलब जब इतना नियर अबाउट ICAI रिलीज करती है सजेस्टेड आंसर, जब तक आपका अगला अटेम्प्ट आ चुका होता है और आपको फिर उसके अंदर टाइम, मतलब उसके लिए फिर आप अप्लाई करो कि सर मेरा आंसर सही था, आपने नंबर क्यों नहीं दिया, इस तरह का मेल लिखो, फिर ICAI का मेल आएगा, इतना डिले होगा और उसकी वजह से आपका नेक्स्ट अटेम्प्ट भी क्या हो जाता है, डेफर हो जाता है। ये बहुत बड़ा ब्लंडरिंग है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आप ध्यान से सुनिएगा कि क्या ICAI इसको मई 24 में भी रिपीट करेगा क्या।
Icai क्या मई 24 में भी इसको रिपीट करेगा? तो देखो, अब जो हो गया वो हो गया, उसको आप छोड़ दो, राइट। लेकिन एक स्टूडेंट्स है जिनको मैंने बोला था कि आप आरटीआई के थ्रू अपने पास एक कॉपी मंगवाइए, उस कॉपी के साथ आप मैच करिए, स्टडी मटेरियल से आप आंसर मैच करिए। वो कह रहे हैं कि सर मेरा आंसर बिल्कुल मैच कर रहा है, तब भी मेरे को 59 नंबर अलॉट कर दिए गए हैं। और एक ऐसा आंसर है जो प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग के ऊपर क्वेश्चन था, उसके ऊपर आंसर पे मेरे को मार्क्स अलॉट नहीं किए गए। तो मैंने उनको एडवाइस करी कि आप रीवैल्यूएशन डाल सकते हैं। तो कल उन्होंने रीवैल्यूएशन डाला है, अब देखते हैं क्या होता है क्या नहीं। लेकिन अभी हमारे पास इतना टाइम नहीं है। अब बस अब आपको आगे के लिए टेक केयर करना है कि मई 24 स्टूडेंट्स जो अपने एग्जाम्स के लिए जा रहे हैं, अगर इन केस आपके साथ इस तरह का होता है कि 59 नंबर आते हैं या फिर अपने पास कोई पेपर में आपको, आपको क्या करना है, मतलब किसी एग्रीगेट में आपको रोक दिया गया है, तो आपको सिंपल अपनी कॉपी उसी टाइम पे निकलवा करके स्टडी मटेरियल से आंसर मैच करो, क्योंकि सजेस्टेड आंसर तो Icai रिलीज करेगा नहीं, क्योंकि सजेस्टेड आंसर तो तब रिलीज करता है जब Icai जब नेक्स्ट अटेम्प्ट आ जाता है, राइट। नियर अबाउट आपका नेक्स्ट अटेम्प्ट आ जाता है, तभी आपका Icai सजेस्टेड आंसर रिलीज करता है। उस टाइम तक आपका क्या हो जाता है, कुछ टाइम लैप्स हो जाता है और फिर अकॉर्डिंगली आपका अटेम्प्ट आ जाता है, आप फिर नेक्स्ट अटेम्प्ट की तैयारी में लग जाते हो। तो यही चक्कर चलता रहता है, ठीक है। तो आपको करना क्या है, आपको सिंपल आरटीआई के थ्रू अपने पास कॉपी मंगवानी है और आरटीआई के थ्रू अपने पास मैच करना है, स्टडी मटेरियल से आंसर कंटेंट मैच करना है। अगर वो मैच होता है तो आप उसको रिवैल्यूएशन के लिए जरूर डालें और Icai को मेल भी करें। और अगर Icai वहां पे आपको कुछ नहीं करता है तो अल्टीमेटली आप विजिट करें Icai की ब्रांच में, जहां पे भी दिल्ली वगैरह में भी आप विजिट कर सकते हैं और अपना कंसर्न वहां रेस कर सकते हैं, राइट। देखो, something is better than nothing, नहीं तो बैठे रहो और इसी तरह से अपना चलता रहेगा। तो dear all my CA students, ये मैं जो आपको वीडियोस आपको बना के दिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने के लिए लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank thanks a lot. और वीडियो कैसी लगी तो कमेंट सेक्शन में मेरे को जरूर बताइए।